यह रिष्टा क्या कहलाता है कि कहानी और ट्यार्पी तोनों का संबंद इतना गहरा है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते है शोकि ट्यार्पी लगातार मनी हुई यह और शो नमबर दो से नीचे आने का नाम नहीं ले रहा है जिससे यह साफ जाहिर हो रहा है कि शोकी कहानी इन दिनों दर्ष्कों को कितनी जादा पसंद आ रही है आपको हम बता दे कि शो के पिछले एपिसोड को लेकर दश्कों का ये कहना है कि अब जल से जल कार्तिक नारा की शादी करवा दी जाए क्यूकि शो के ट्रैक में काफी लंबा खिच रहा है होस्पीटल वाला सीन और यही वो वज़ा है जिसके कारण शो के मेकर सब होस्पीटल में करवा रहे हैं कार्तिक नारा की शादी जिसके बाद नारा कहीं न कहीं चीजों को भूलती नजर आ रही है और यह सब देखकर कहीं न कई दर्षक डिसपॉइंट हो रहे हैं लेकिन वो इntजार कर रहे हैं कि अब जल सी जल काईरा की शादी हो जाएर उनका इंतजार अब जल खतम भी होनेवाला है क्योंकि अब शो के आने वाले ट्रैक में ही दोनों की शादी हो जाएगी और हैप्पी एंडिंग भी होगी लेकिन दर्शकों को और भी जादा ट्विस तब देखने को मिलेगा जब नारा अपनी ही शादी भूल जाएगी जहां से अब आने वाले ट्रैक में भी ये देखना काफे मसेदार होने वारा है कि अब एपिसोड में क्या कुछ कार्दिक नारा ऐसा करेंगे जिससे दर्शक खुश होंगे और परिशान नहीं जानने के लबंजे माँ साथ फिलाल कमार शुर्म बस इतना ही और वेपने फेवेट शो ये रिष्टा का कहलाता है जो ये लेटेस्ट अब्लेट्स और हर रिव्यूज को जानने के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुमत भूले मारा चैनल टॉपनीज जस फो यू टॉपनीज से काजल की रिपोर्ट